Hello and welcome to RP study points. नमस्कार दोस्तों, RP Study Points के इस प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड अर्थात पीईबी के द्वारा जो ट्रेनिंग ऑफिसर सिलेक्शन टेस्ट अर्थात ITI T.O का जो एग्ज़ाम हुआ था 8 नवंबर 2016 को सेकेंड शिफ्ट में 3 पीएम से 5 पीएम तक जो एग्ज़ाम था उसका प्रीवियस ईयर का पेपर लेके आई हूँ दोस्तों। दोस्तों, इस प्रीवियस ईयर के पेपर को आधार बना करके अभी जो आई I T I T O की जो वैकेंसी आई है इसकी आप तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों, जो पेपर है ये सौ मार्क का हुआ था। इस सौ मार्क में से पिछली बार पचहत्तर मार्क का ट्रेड टेस्ट हुआ था और 25 मार्क का है दोस्तों ये जीके हुआ था। दोस्तों, जो आज का जो पेपर है ये डीजल मैकेनिक ट्रेड का, आपको याद रखना है डीजल मैकेनिक ट्रेड का। दोस्तों, इसको बेस मान करके आप अपनी तैयारी मजबूत रख सकते हैं। है दोस्तों, एक अनुमान लगा सकते हैं कि इसी तरह का ही पेपर आएगा 2022 में भी। आइए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए दोस्तों, इसमें जो पहला क्वेश्चन दिया था, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई एम शिक्षा मित्र क्या है? तो इसका जो आंसर है दोस्तों यह है ऑप्शन नंबर चार, क्या है? शिक्षकों के लिए मोबाइल ऐप। दोस्तों, उस समय 2016 का करंट अफेयर है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में भारत का सबसे बड़ा भंडार है, तो ये तांबा का सबसे बड़ा भंडार है मध्य प्रदेश में। भारत का सबसे अधिक सबसे अधिक तांबा होता है मध्य प्रदेश में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न नदियों में से कौन सी नदी मध्य प्रदेश में आरंभ नहीं होती? दोस्तों, जो बनारस नदी है ये मध्य प्रदेश में आरंभ नहीं होती। जो चंबल नदी मध्य प्रदेश से निकलती है इंदौर से, वेनगंगा और छिपरा, दोस्तों ये तीनों नदी मध्य प्रदेश से निकलती है। जो बनानसा नदी है ये मध्य प्रदेश से आरंभ नहीं होती है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलरीपायट्टू मार्शल आर्ट का एक प्राचीन रूप है, इसका उदय किस राज्य में हुआ था? तो इसका आंसर दोस्तों केरल राज्य में हुआ था। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर राधाकृष्णन किस समय में भारत के राष्ट्रपति थे? तो इसका आंसर है उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक राधाकृष्णन भारत के राष्ट्रपति रहे थे।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्वालियर में जन्मे संगीतकार अमजद अली खान कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? इसका सही आंसर है सरोद वादक है अमजद अली खान। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, कब खजुराहो के स्मारकों को यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत स्थल में घोषित किया गया है? तो दोस्तों इसका जो आंसर है उन्नीस सौ छियासी में। मध्य प्रदेश के वर्तमान में पांच स्थान ऐसे हैं जो यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में शामिल है। वर्तमान में तीन पहले थे, दो को वर्तमान में अभी शामिल किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह सौ छप्पन से अठारह सौ अड़सठ तक निकोबार द्वीप पर किस यूरोपीय देश का स्थापित था? तो इसका आंसर है डेनमार्क का। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तक Driven the Virat Kohli story के लेखक कौन है? इसका सही आंसर है विजय लोकपल्ली। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कैमूर मेखला महादेव क्या है? तो इसका सही आंसर है पहाड़। कैमूर मेखला और महादेव है पहाड़ है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विधि संस्थान विश्वविद्यालय कहाँ है? तो भोपाल में है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विषम को ज्ञात कीजिए। इसका सही आंसर है दोस्तों दाद, जो चारों में विषम है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न से कौन सी मध्य प्रदेश में स्थित एक झील है? तो इसका आंसर आ जाएगा दोस्तों तवा झील जो है मध्य प्रदेश में, चिल्का झील उड़ीसा में है दोस्तों। लोकटक झील भी मध्य प्रदेश में नहीं है, शिवसागर झील मध्य प्रदेश में नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के अलीराजपुर को मध्य प्रदेश का कहा जाता है? इसका सही आंसर है चेरापूंजी कहा जाता है अलीराजपुर को। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीसवीं सदी में सर सैयद अहमद खान द्वारा स्थापित एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज को किस नाम से जाना जाता है? इसका सही आंसर है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से जाना जाता है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी।
इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर के किस भाग में कोलेस्ट्रॉल का उत्पादन मुख्य रूप से होता है? होता है तो इसका जो आंसर आ जाएगा यकृत में होता है दोस्तों, यकृत में होता है कोलेस्ट्रॉल का उत्पादन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किसकी हत्या के बाद हरिवंश राय बच्चन ने अपनी अंतिम कविता एक नवंबर उन्नीस सौ चौरासी में लिखी थी? इसका आंसर है इंदिरा गांधी की हत्या के बाद में। इसके बाद नेक्स्ट को, निम्न में से कौन सा सर्वोच्च असैनिक सम्मान एक भारतीय को दिया जाता है? भारत रत्न दोस्तों, जो कि सैनिक सम्मान नहीं है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित? इसका आंसर है हॉकी से संबंधित है रंगास्वामी कप। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण में मुख्यतः किसके बढ़ने से ग्रीन हाउस ग्रीन हाउस प्रभाव होता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड के बढ़ने से ग्रीन हाउस प्रभाव होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत का मूल नाम है जय संहिता है, महाभारत का मूल नाम। इसके बाद नेक्स्ट भरतनाट्यम आरंभ हुआ था तमिलनाडु में भरतनाट्यम। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, झूला महल भी कहते हैं मध्य प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन इस टाइप से है, हिंडोला महल जिसे झूला महल भी कहते हैं मध्य प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो इसका आंसर आ जाएगा ये धार जिले में है मध्य प्रदेश के। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी साड़ी जो मध्य प्रदेश में निर्मित नहीं होती है? इसका आंसर पोचमपल्ली की साड़ी जो मध्य प्रदेश में निर्मित नहीं होती है। बाकी चंदेरी की तो होती है, महेश्वरी भी होती है, महेश्वर मध्य प्रदेश में बाघ प्रिंट की भी होती है। दोस्तों इस, इसके बाद जो क्वेश्चन है ये डीजल मैकेनिक के चालू हो गए। डीजल मैकेनिक ट्रेड के पचहत्तर क्वेश्चन है। आइए दोस्तों देखते हैं। क्वेश्चन है, name the instrument use to check a piston ring gap. तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों फीलर गेज। दोस्तों किसी भी अगर मेटिंग पार्ट है, अगर इसका गैप अगर चेक करना है तो उसको हम फीलर गेज से चेक कर सकते हैं।
इसके बाद next, the power developed in an engine due to burning of air fuel mixture is called. तो दोस्तों इसको हम बोलते हैं इंडिकेटेड पावर। जो मिश्रण, जो बर्निंग होता है एयर फ्यूल मिक्सचर, इसको हम बोलते हैं इंडिकेटेड पावर, जो कि सिलेंडर में उत्पन्न होती है। और दोस्तों जो क्रैंक शाफ्ट, जो क्रैंक शाफ्ट पर जो पावर उत्पन्न होती है, है इसको हम बोलते हैं ब्रेक पावर, ब्रेक पावर। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, air filter clean the air before it goes inside the cylinder, what will happen if unfiltered air enter the engine continuously. दोस्तों ये बोल रहा है कि अगर जो एयर है अगर बिगर फिल्टर के अगर अंदर प्रवेश करे तो क्या होगा। तो इसका सही आंसर है engine part will wear out faster, engine के भा-, के भाग तेजी से घिसेंगे। दोस्तों वियर एंड टीयर होगा जिससे उसके पार्ट में घिसाव होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, valve clearance is given to ensure that the valve close fully, where is the valve clearance given in an overhead valve operating mechanism. तो दोस्तों इसका जो आंसर आएगा between valve tip and rocker arm finger, valve tip और रॉकर आर्म फिंगर के बीच में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इस हिंदी में देखते हैं, उस उपकरण का नाम बताइए जो दो संकलित भागों के बीच से गैस्केट के शेष भाग को निकालने के लिए प्रयुक्त होता है। इसको हम बोलते हैं स्क्रेपर, अपघर्षक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, battery in a vehicle is charged. दोस्तों जो बैटरी होती है ये डायनेमो से चार्ज होती है। दोस्तों जो बैटरी में एच टू एस ओ फोर अम्ल का उपयोग होता है डिस्टिल वाटर के रूप में। इसके बाद next question, the lower part of piston is called. इसको हम बोलते हैं पिस्टन स्कर्ट, पिस्टन का जो लोअर पार्ट है इसको। दोस्तों जो पिस्टन रहता है ये बात एल्युमिनियम एलॉय का बना होता है पिस्टन, इसलिए बना होता है क्योंकि ये लाइट धातु है।
इसके बाद next question, tape washer are used, tape washer का के लिए उपयोग होता है? आपको बताना है चार ऑप्शन में से। प्रिवेंटिंग वाइब्रेशन, वाइब्रेशन रोकने के लिए, सेल्फ लॉकिंग, सेल्फ लॉकिंग के लिए, या फास्टनिंग स्ट्रक्चर फैब्रिकेशन वर्क, या फिर लॉकिंग द नट। तो इसका सही आंसर आ जाएगा लॉकिंग द नट के लिए होता है टेप वाइसर का उपयोग। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following airless injection system has fuel injection pump and fuel injector in one unit. मतलब कि निम्न में से कौन सी वायुरहित अंतक्षेपण प्रणाली की एक इकाई में ईंधन अंतक्षेपण पंप और ईंधन अंतक्षेपक होता है? तो इसका जो आंसर आ जाएगा दोस्तों यूनिट इंजेक्टर सिस्टम में होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, खालास Khalistan is the distance between the centre of the front wheel. इसको हम बोलते हैं जो फ्रंट व्हील रहते हैं दोस्तों, ये चार जो व्हील है रहते हैं व्हीकल में, और जो फ्रंट व्हील के बीच की ये जो दूरी है इसे हम क्या बोलते हैं है? तो दोस्तों आपको याद रखना व्हील ट्रैक। क्या बोलते हैं इसको? व्हील ट्रैक। ये जो दो फ्रंट व्हील है इनके बीच की दूरी को बोलते हैं व्हील ट्रैक। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which engine will the crank shaft length be maximum. मतलब कि ऐसा कौन सा इंजन है जिसमें क्रैंक शाफ्ट की लेंथ सबसे अधिक होगी? तो इसका सही आंसर इनलाइन इंजन। दोस्तों इनलाइन इंजन क्या है? तो ये आईसी इंजन का टाइप्स है। आईसी इंजन अर्थात इंटरनल कंबस्टन इंजन। दोस्तों ये क्वेश्चन को कैंसिल कर दिया है, पर देख लेते क्या है। A type of nut is used where frequent adjustment, remove and refitting are required. मतलब कि जहां लगातार संयोजन और हटाने और पुनः स्थापना की आवश्यकता होती है वहां खालिस्तान प्रकार के नट का प्रयोग होता है। तो दोस्तों इसका आंसर विंग नट दिया था, बाकी क्वेश्चन में कुछ मिस्टेक होने के कारण इसको हटा दिया गया है। इसके बाद next question, the power developed in an engine due to burning of air fuel mixture is called. जिसको हम बोलते हैं I H P अर्थात इंडिकेटेड हार्स पावर, जो ईंधन के जलने के कारण उत्पन्न होती है।
इसके बाद next question, each cell in lead acid battery develop a voltage, कितना वोल्टेज डेवलप करता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा 2.1 वोल्ट। दोस्तों सही इसका आंसर जो है 2 वोल्ट आता है, परंतु यहाँ ऑप्शन में 2.1 है इसलिए 2.1 ही था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, lack of lubrication in main bearing is due to, मतलब कि मुख्य बेरिंग में लुब स्नेहक की कमी खालिस्तान के कारण होती है। तो जो इसका जो आंसर है, इसका जो आंसर का oil hole in crank shaft blocked, मतलब कि क्रैंक शाफ्ट में अवरुद्ध तेल छिद्र के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the point angle of twist drill for general purpose, मतलब ट्विस्ट ड्रिल का एंगल कितना होता है जनरल पर्पस, इसका सही आंसर 118 डिग्री। दोस्तों ये जो हार्ड मटेरियल है इनके लिए जो पॉइंट एंगल है ये 118 डिग्री से कम होता है और सॉफ्ट मटेरियल के लिए अधिक होता है। प्लास्टिक के लिए अगर हम बात करें कि प्लास्टिक और फाइब्रस के लिए कितना होता है तो ये होता है 90 degree point angle. Identify the type of floating of gudgeon pin provide with circlip, मतलब सर्क्लिप में कौन सी गजन पिन होती है, इसका सही answer full floating gudgeon pin. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, excess carbon deposition in the exhaust system will, निकास तंत्र पर अत्यधिक कार्बन के निक्षेपण से क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा इंक्रीज ब्रेक प्रेशर, मतलब कि ब्रेक प्रेशर में पश्च दाब में वृद्धि होगी, ब्रेक प्रेशर में वृद्धि होगी अगर अत्यधिक कार्बन होगा तो। इसके बाद next question, surface plate is made of, तो सरफेस प्लेट काय की बनी होती है? तो ग्रेनाइट की बनी होती है सरफेस प्लेट। इसके बाद next question, vibration damper is used in front of crankshaft for, vibration damper का उपयोग काय के लिए होता है? तो इसका जो आंसर दिया है दोस्तों none of the above, store energy के लिए भी नहीं होता है, रिड्यूस इंजन नॉइस के लिए भी नहीं होता है, रिड्यूस टेंशन वाइब्रेशन के लिए भी नहीं होता। Which of the instrument use to measure tappet clearance, tappet clearance के लिए दोस्तों फीलर गेज का उपयोग होता है किसी प्रकार के क्लियरेंस मापने के लिए।
Next question, which one of the following work in conjunction with governors, मतलब कि निम्न में से कौन सा गवर्नर के साथ संयोजन कार्य में करेगा। तो इसका जो आंसर आ जाएगा दोस्तों fuel injection pump, fuel injection pump जो गवर्नर के साथ कार्य करेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, when engine stop fluctuating, fluctuating due to some fault and is beyond the control of the operator it is called, मतलब कि जब कोई इंजन में किसी त्रुटि के कारण कार्य करना बंद कर देता है और ये प्रचालन के नियंत्रण से बाहर हो जाता है तब इसे कहते हैं, इसको बोलते हैं break down. Next, petrol engine combustion take place. दोस्तों जो पेट्रोल इंजन में कंब्यूस्टन कैसा होता है तो कांस्टेंट वॉल्यूम पर होता है। दोस्तों अगर पूछा है कि डीजल इंजन में कंब्यूस्टन कैसा होता है तो कांस्टेंट प्रेशर पर, कांस्टेंट प्रेशर पर होता है डीजल इंजन में। Next question, point angle for scrubber है, तो ये होता है दोस्तों 12 डिग्री से 15 डिग्री तक स्क्राइबर का एंगल, पॉइंट एंगल। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिस-, what are the piston ring are made of, piston ring कैसे बनती है तो इसका आंसर है कास्ट आयरन। जो पिस्टन रिंग है ये बनी होती है कास्ट आयरन से, और पिस्टन कैसे बनता है तो पिस्टन बनता है दोस्तों एल्युमिनियम एलॉय से। Next question, what is the function of oil cooler in an engine. Oil engine में ऑयल कूलर का काम क्या होता है तो इसका सही answer to maintain the temperature of oil, oil का टेम्परेचर को मेंटेन करना। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, main function, function of a flywheel is to, flywheel का काम क्या है तो इसका जो मेन काम है दोस्तों फ्लाईव्हील का, store energy during power stroke and supply it is in idle stroke, मतलब कि पावर स्ट्रोक के दौरान एनर्जी को स्टोर करके रखना और फिर तीन स्ट्रोक जो बाकी बचे हैं उनमें वही एनर्जी को सप्लाई करना। इसके बाद next question, any engine has clearance volume एक हज़ार, क्लियरेंस वॉल्यूम सौ सेंटीमीटर का cube and swept volume नौ सौ centimetre cube, the compression is, compression क्या होगा दोस्तों ये बताना है। दोस्तों जो कंप्रेशन रेशो का जो सूत्र होता है, कंप्रेशन रेशो का, का टोटल वॉल्यूम Total volume upon clearance volume. Total volume में आ जाएगा clearance volume plus swept volume upon clearance volume. अगर इसको अगर हम आगे देखेंगे, क्लियरेंस वॉल्यूम 100 है और स्वेप्ट वॉल्यूम 900 है, क्लियरेंस वॉल्यूम 100 है और स्वेप्ट वॉल्यूम है 900, अपान क्या आ जाएगा क्लियरेंस वॉल्यूम 100। अगर इसको हम आगे अगर कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा 1000, ये हो जाएगा और नीचे हो जाएगा 100, एक जीरो से एक जीरो कट जाए, एक जीरो से एक जीरो, तो इसका आंसर आ जाएगा दस अनुपात एक। ये मतलब कि कंप्रेशन जो रेशो का सूत्र होता है ये होता है clearance volume plus swept volume upon clearance volume. इसी को और एक प्रकार से लिख सकते हैं total volume, total volume upon clearance volume. इसके बाद next question, Khalistan is used to limit the maximum pressure of the oil. Oil का मैक्सिमम प्रेशर किसके द्वारा कंट्रोल होता है? जिसका सही आंसर है प्रेशर रिलीफ वाल्व के द्वारा। प्रेशर रिलीफ वाल्व होता है दोस्तों। इसके बाद next question, through is the distance between centre of the crank pin to the centre of the main journal the piston stroke is. इसका सही आंसर आ जाएगा 2 गुना हो जाएगा ये। इसके बाद next, what is the reason for excessive chain noise in timing case. मतलब कि जो चेन है इसमें अत्यधिक रीजन क्या होगा, तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों एक्सेसिव वियर ऑफ स्प्रॉकेट, मतलब चक्रदंत के अत्यधिक घिसाई के कारण। Next question, the fuel tank are provided with baffles, what is the purpose of providing baffles. Baffles का उपयोग क्या होता है? तो इसका सही answer to aid sloshing of fuel during movement, संचाल, संच-, संचलन के दौरान ईंधन के विकंपन को रोकने के लिए बेफल्स का उपयोग होता है। Next question, the current flowing is in an circuit is measured, मतलब करंट का इसमें मापते हैं तो एम्पियर में करंट को मापते हैं।
इसके बाद next question, a battery store electrical energy in the form of chemical energy. Battery जो है केमिकल एनर्जी के रूप में स्टोर करके रखती है एनर्जी को। इसके बाद next question, what will happen if the setting in the voltage regulator is too high. अगर वोल्टेज रेगुलेटर हाई है तो क्या होगा? तो इसका सही answer charging of battery will be high at rate हो जाएगा इसका आंसर। इसके बाद next question, a four stroke petrol engine है suction, compression and exhaust stroke, during which is which stroke will the pressure inside the engine cylinder below the atmospheric pressure. इसका सही आंसर आ जाएगा सक्शन स्ट्रोक। सक्शन स्ट्रोक के द्वारा दोस्तों जो प्रेशर है वो कम होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायनेमो का उपयोग वाहन में बैटरी आवेशित करने के लिए किया जाता है जो कि खालिस्तान के द्वारा संचालित होता है। इसका सही आंसर आ जाए क्रैंक शाफ्ट के द्वारा होता है। क्रैंक शाफ्ट के द्वारा वी बेल्ट, किसके द्वारा? वी बेल्ट के द्वारा। इसके बाद next question, H next question है H two S O four sulphuric acid percentage in lead acid battery. मतलब कि जो H two S O four है इसमें H two S O four का प्रतिशत कितना होता है? जिसका सही आंसर तीस प्रतिशत होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक समय के वाहनों में प्रारंभ प्रणाली में खाली स्थान होते हैं। A battery, a switch, a starter motor. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, इंजन की शीतलन प्रणाली में जल पंप बाईपास छिद्र का उद्देश्य है। इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों, जब तापस्था बंद हो तब इंजन के अंदर शीतलक के प्रवाह की अनुमति देना। Which material is used for making inlet valve. इसका सही आंसर है निकिल क्रोमियम स्टील का उपयोग हम इनलेट वाल्व को बनाने में करते हैं इंजन में। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the primary function of the hydraulic oil in an hydraulic system. Transmit power, मतलब शक्ति संचरण के लिए हम ऑयल का उपयोग करते हैं।
इसके बाद which among the following material can be cut by the rasp cut file, इसका सही आंसर लकड़ी को काटने के लिए हम रेस्प कट फाइल का उपयोग करते हैं। इसके बाद next question, the compression ratio of a diesel engine is in the range of, तो इसका जो सही आंसर आ जाएगा सोलह दशमलव एक से बाईस दशमलव एक तक होता है डीजल इंजन का कंप्रेसर रेशो। पेट्रोल इंजन का अगर पूछे दोस्तों तो six to ten, six to ten और फिफ्टीन टू ट्वेंटी फाइव के बीच में होता है। ये होता है पेट्रोल का और ये होता है डीजल इंजन का कंप्रेशन रेशो। इसके बाद next the firing order of a four cylinder engine is, इसका सही आंसर आ जाए A one three four two. Firing order से तात्पर्य है कि जो ईंधन है सबसे पहले कौन से सिलेंडर में जलेगा, तो इसका सही आंसर वन थ्री, पहले वन में, फिर थ्री में, फिर फोर में और फिर टू में। इसके बाद next question, worn out cam lobes will lead out to one of this, मतलब कि घिसे हुए केम, घिसे हुए केम लोब के कारण इनमें से क्या होगा। इसका answer decrease in volumetric efficiency, मतलब कि आयतनिक दक्षता कम हो जाएगी अगर घिसे हुए हम केम का उपयोग करेंगे तो। Manually operated jack is called, मतलब जो हम जिस जो जैक को हम हाथ से उपयोग करते हैं उनको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं स्क्रू जैक। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि स्क्रू जैक में कौन सी थ्रेड होती है, तो आपको याद रखना है कि स्क्रू जैक में स्क्वायर थ्रेड होती है जो कि पावर ट्रांसमिशन के लिए उपयोग की जाती है। इसके बाद next question, three resistance six ten and fifteen ohm connected in parallel, what is the total resistance. इसका जो आंसर आएगा क्या आएगा, जो छः ओम दस ओम और पंद्रह ओम के तीन प्रतिरोध समांतर क्रम में जुड़े हैं, परिपथ का कुल प्रतिरोध कितना आएगा। दोस्तों इनका जो सूत्र है, है one upon six, one upon ten plus one upon fifteen अगर कर देंगे तो इसका सही जो आंसर आ जाएगा ये तीन ओम आ जाएगा दोस्तों। कितना, तीन ओम। इसको अगर हम कैलकुलेशन करके आंसर लाएंगे तो। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन, बीस घंटे की दर के अनुसार एक बैटरी बीस घंटे के लिए पाँच एम्पियर प्रदत्त कर सकती है, इसके बाद उसमें वन एक दशमलव सात पाँच वोल्टेज शेष रहता है, तब बैटरी की दर, ये इसका जो आंसर आ जाएगा हंड्रेड ये एच आ जाएगा। इसका फार्मूला है दोस्तों।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडिएटर में दाब केप क्यों जुड़ी रहती है? इसका जो आंसर है यह आ जाएगा to increase the boiling point of water and enable engine to operate at high, इसलिए जुड़ी रहती है प्रेशर कैप। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, टू स्ट्रोक इंजन की तुलना में फोर स्ट्रोक इंजन क्या होता है? टू स्ट्रोक इंजन की तुलना फोर स्ट्रोक इंजन में होता है हायर फ्लाईव्हील। आपको याद रखना दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हायर फ्लाईव्हील होता है टू स्ट्रोक इंजन की तुलना में फोर स्ट्रोक इंजन में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइंस का क्वेश्चन है, वायुमंडल में ऑक्सीजन का प्रतिशत लगभग कितना होता है? तो यह तो बीस दशमलव नौ पाँच, इसी को हम इक्कीस प्रतिशत मान लेते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, डीजल अंतक्षेपण के आरंभ और समापन के बीच के समय अंतराल के लिए एफ I P कर जांच और समायोजन खालिस्तान कहलाता है, जिसको हम बोलते हैं फेसिंग। इसके बाद नेक्स्ट, डीजल कार्यशाला का तेली फर्श खालिस्तान के उपयोग द्वारा साफ किया जाना चाहिए। इसका जो आंसर आ जाएगा रेत के द्वारा साफ किया जाना चाहिए। इसका नेक्स्ट है, oily floor of the diesel working shop should be cleaned. Diesel कार्यशाला का तेली फर्श खालिस्तान के उपयोग द्वारा साफ किया जाना चाहिए, रेत के द्वारा साफ किया जाना चाहिए। इसके बाद श्यानता स्नेहकों का बहुत आवश्यक गुण है। स्नेहक की श्यानता खालिस्तान के रूप में परिभाषित होती है। Resistance to flow of oil, मतलब कि तेल के प्रवाह के प्रतिरोध के द्वारा। जो नया ऑयल है दोस्तों, नया जो ऑयल है ये होता है गाढ़ा, जैसे ही ऑयल पुराना हो जाता है, है वो हो जा, जैसे ऑयल पुराना हो जाता है वो पतला हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब बैटरी में विद्युत अपघट स्तर आवश्यक मात्रा से कम हो जाता है तब, तब खालिस्तान को मिलाकर इसकी आपूर्ति की जाती है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डिस्टिल वाटर।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस यंत्र का नाम बताएं जिसका प्रयोग सीसा अम्ल बैटरी में विद्युत अपघट्य के विशिष्ट घनत्व को जांचने के लिए किया जाता है। इसका सही आंसर हाइड्रोमीटर के द्वारा। इसके बाद next, what is the chemical combination of diesel fuel. इसका आंसर है कार्बन और हाइड्रोजन जो होता है जो डीजल में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, विखंड गोल छड़ को धारण करने के लिए प्रयुक्त होता है। इनके पास भी खांचे है जो खालिस्तान के समान है, नाइन्टी डिग्री के समान। इसके बाद नेक्स्ट, टर्बो चार्जर का उपयोग सिलेंडर में वायु के प्रवाह में वृद्धि करने के लिए किया जाता है। टर्बो चार्जर को ड्राइव कहाँ से मिलता है? इसका answer exhaust gases from exhaust manifold, exhaust gases from exhaust manifold के द्वारा चलता है turbo charger. The distance a drill advance into the job in one complete revolution is called, इसको हम बोलते हैं फीड। मतलब किसी कार्य के पूर्ण परिक्रमण में प्रवेदनी द्वारा तय की गई दूरी को खालिस्तान कहते हैं, इसको हम बोलते हैं फीड। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या होगा यदि ताप स्थापित खुली स्थिति में फंसा हो? तो इसका आंसर आ जाएगा इंजन का गर्म होना धीरे धीरे होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, वह प्रचालन जिसमें बाह्य थ्रेड कटते हैं खालिस्तान के रूप में जाना जाता है। तो इसका जो आंसर आ जाएगा ये आ जाएगा डाइंग के द्वारा बाहर थ्रेड हम काटते हैं। इसका next, where are the injector heater plug located in, अंतःक्षेपक तापक प्लग कहाँ स्थित होते हैं? सिलेंडर हेड में होते हैं दोस्तों। चार स्ट्रोक इंजन में वन थ्री फोर टू के अग्रिम क्रम के साथ सिलेंडर खालिस्तान के रूप में युग्मित होते हैं। इसका जो आंसर आ जाएगा cylinder one four paired and two three paired के साथ।
Next question, name the instrument used to remove and refit piston rings. मतलब कि उस यंत्र का नाम बताइए जो पिस्टन वलय को हटाने और फिर से फिर से दुरुस्त करने के लिए उपयोग होता है। इसका जो आंसर है piston ring expander. Next one, why the petroleum jelly is immersed on battery terminal. मतलब कि बैटरी सिरों पर पेट्रोलियम जेली क्यों लेपित की जाती है? तो इसका आंसर टू प्रिवेंट सल्फेशन, मतलब सल्फेशन को रोकने के लिए। Next question, which one of the following is not a heat treatment process. इनमें से कौन सी ऊष्मा उपचार विधि नहीं है? इसका सही आंसर है दोस्तों जो मशीनिंग है ऊष्मा उपचार की विधि नहीं है। एनिलिंग भी है, नॉर्मलाइजिंग भी है और टेम्परिंग भी है। Next question, the cylinder head is generally made of. Cylinder head का सिरा सामान्यतः खालिस्तान से निर्मित होता है। इसका सही आंसर कास्ट आयरन से बना होता है सिलेंडर हेड। इसके बाद next question, the graphical representation of opening and closing of valve is known as. इसका जो आंसर आ जाएगा वाल्व टाइमिंग डायग्राम। वाल्व के खुलने और बंद होने का जो समय निर्धारित करता है इसको बोलते हैं वाल्व टाइमिंग डायग्राम। कितने डिग्री से पहले वाल्व खुलता है, कितने डिग्री पे बंद होता है। इसके बाद what is the purpose of turbo charging in diesel engine. Diesel engine turbo आवेशन का क्या उद्देश्य है? तो इसका जो आंसर है to increase the power output of the engine, engine की शक्ति उत्पादन में वृद्धि करने के लिए। निम्न में से किस श्रेणी का तेल सर्वाधिक गाढ़ा है? इसका सही आंसर आ जाएगा एस ए आई थर्टी, मतलब होता है सोसाइटी, एस ए आई का मतलब फुल फॉर्म होता है society of automotive engineers. Next question, what is the type of nozzle is used in heavy diesel engine. भारी डीजल इंजन किस प्रकार की तुंड प्रयुक्त होती है? मल्टी होल नोजल उपयोग होती है। तो दोस्तों ये हमने देखे डीजल इंजन के I T T I T T O का दोस्तों प्रीवियस ईयर का जो पेपर है। दोस्तों इसी पेपर को आधार मान के आप इस बार जो डीजल मैकेनिक में भी जो वैकेंसी है इसकी तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए thank you very very much. अगर आप वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching this video.